हेलो फ्रेंग्स, वेल्कम तो रेसिपी आना, मैसाँ मैसे में 150 ग्राम है, साथ में 2-3 चंबच घी यूज़ करेंगी, तो सबसे पहले हमें मूमफली को भूलना होगा, जिसके लिए इसे हम पैन में डाल रहे हैं, और फ्लेम को मीडियम रखेंगे, और बीच वीच में चलाते वे इसे अच्छे से भूनेंगी, मूमफली से अवाज आ रही है, चटचट की, तो इसे हम पीच वीच में चलाते रहते हैं, जैसे ही मूमफली से अवाज आना बंद हो जाए, तो समझ जाएए कि ये अच्छे से भून चुकी है, तो अब इसे हम एक प्लेट में निकालेंगी, मूमफली यानि पीनेट हलके से ठंडे हो गये हैं, अब हम इनके छिलके को निकालना है, तो इस तरह आप हाथ से रगड कर इनके छिलके को निकाल सकते हैं, नहीं तो आप दोनों हाथों का यूज़ करके इसे रगडे और इसके छिलके को निकाल दें, ये काम थोरा सा बोरि दिया है अब हमें चिक्की बनाना है चिक्की बनाने से पहले मैंने यहां एक प्लेट ली है और इसमें हम देशीगी लगा देते हैं क्योंकि हम इसी में चिक्की को जमाएंगे आप इसके जगह ट्रे का भी यूज कर सकते हैं एक बब फिर से मैंने गैस पर पैन रखा है और इसमें हम डाल रहे हैं गुड़ और दो चम्मच देशीगी फ्लेम को हमें इद्दम से स्लो रखना है और इसे हमें लगातार चलाना है धीरे धीरे गुड़ अच्छे से मेल्ट होने लगेगा बस आपको ये ध्यान रखना है कि गैस की फ्लेम को आपको तेश बिल्कुल भी नहीं करना है इद्दम स्लो फ्लेम पर आपको गुड़ को पकाना है गुड़ अच्छे से मेल्ट हो गया है और ये फूलना शुरू हो गया है तो अब हम गुड़ को एक बाद चेक कर लेते हैं हमें बिल्कुल कट-कट करने वाला गुड की चासनी चाहिए तो मैंने एक कटोरी में पानी लिया है और इसमें मैंने गुड डाला है और लगबग 10 सेकंड बाद इसे हम चेक कर रहे हैं पर इसकी लोई बन रही है और हाथ में हलका सच चिपक रहा है तो इस तरह की हमें चासनी नहीं चाहिए गुड की तो लगबग 30-40 सेकंड मैंने और पकाया है गुड को और एक बाद फिर से चेक कर रहे है तो लगबग 10 सेकंड मैंने ठंडा कर लिया है और यहां जो गुड है यह टूट रहा है यानि कट-कट हो रहा है तो इसी तरह की हमें चासनी चाहिए अब हम इसमें तुरन मुमफली डाल रहे हैं जिसका मैंने छिलका पहले ही उतार दिया है और लगब तार चलाते वे गुड को अच्छे से मिलाएंगे इसमें गुड और मुमफली अच्छे से मिल गई है कैस की फ्लेम को बन कर देते हैं और इसे हम तुरन प्लेट में निकालेंगे यह काम आपको तुरन करना है नहीं तो जो गुड है वो जमना शुरू हो जाएगा और इसे हम तुरन दवाते वे अच्छे से सेट कर रहे हैं चेकी को गरम में ही अच्छे से सेट कर लेना है अगर यह ठंडी हो गई तो बिल्कुल भी सेट नहीं होती है तो मैंने यहाँ स्पैशलर ले लिया है जिसे बहुत ही असानी से चेकी सेट हो जाती है तो कुछ इस तरह मैंने इसे सेट किया है और इसके बाद इसे हम काट लेते चीकी को बिलकुल भी आप ठंडा नहीं करियगा अगर यह ठंडी हो जाएगी तो यह शैट भी नहीं होगी और कटेगी भी नहीं तो इसे आप गरम में ही अच्छे सेट कर ले और काट लें तो चीकी को आप इसी भी शेव में काट सकते हैं इसके बाद इसे हम एक से तेर्ट आप देखन पर रख देंगे, जिससे आच्छे से ठंडी हो जाएगी, लगबक 15 ऐह हो गया है, अब इससे हमें निकालना है, तो नीचे से हम हलका सा गरम कर लेंगे, जिससे आचानी से निकलाएगी और चाकू के हल्प से इसे निकाल लेंगे, नहीं तो आप प्लेट को बहुती असानी से तूमीद है कि आपको यह रेसिपी जरूर पसंद आई होगी प्लीज कमेंट करके बताईएगा और इस रेसिपी को जरूर ट्राय करिएगा और विडियो अच्छे लगा हो तो लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूले और इस सर्दी के मौसम में इस रेसिपी को जरूर इंजॉय करें तो एक बाप फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी साथ तब तक के लिए थैंक यू